Bible में Vyabhichar ke vishe me kya likha hai? मत्ती पाँच में सत्ताईस से उनतीस में लिखा है कि कहा गया था कि Vyabhichar न करना, परंतु मैं तुमसे यह कहता हूँ कि जो कोई किसी स्त्री पर कुदृष्टि डाले वह अपने मन में उससे Vyabhichar कर चुका। यदि तेरी दाहिनी आंख तुझे ठोकर खिलाए तो उसे निकालकर अपने पास से फेंक दे, क्योंकि तेरे लिए यही भला है कि तेरे अंगों में से एक नाश हो जाए और तेरा सारा शरीर नरक में न डाला जाए। याकूब तीन दो में लिखा है कि इसलिए कि हम सब बहुत बार चूक जाते हैं, जो कोई वचन में नहीं चूकता वही तो सिद्ध मनुष्य है और सारी देह पर भी लगाम लगा सकता है। मत्ती पंद्रह में अठारह से बीस में लिखा है कि पर जो कुछ मुंह से निकलता है वह मन से निकलता है और वही मनुष्य को अशुद्ध करता है। क्योंकि कुचिंता, हत्या, पर स्त्रीगमन, Vyabhichar, चोरी, झूठी गवाही और निंदा मन ही से निकलती हैं। यही हैं जो मनुष्य को अशुद्ध करती हैं, परंतु हाथ बिना धोए भोजन करना मनुष्य को अशुद्ध नहीं करता। लूका सोलह अठारह में लिखा है कि जो कोई अपनी पत्नी को त्याग कर दूसरी से ब्याह करता है वह Vyabhichar करता है, और जो कोई ऐसी त्यागी हुई स्त्री से ब्याह करता है वह भी Vyabhichar करता है। रोमियो तेरह में तेरह और चौदह में लिखा है कि जैसा दिन को सोहता है वैसा ही हम सीधी चाल चलें, न कि लीला क्रीड़ा और पियक्कड़पन, न Vyabhichar और लुचपन में और न झगड़े और डाह में। वरन प्रभु यीशु मसीह को पहन लो और शरीर की अभिलाषाओं को पूरा करने का उपाय न करो। एक कुरिन्थियों पाँच नौ में लिखा है कि व्यभिचारियों की संगति न करना। एक कुरिन्थियों छह तेरह में लिखा है कि भोजन पेट के लिए और पेट भोजन के लिए है, परंतु परमेश्वर इसको और उसको दोनों को नाश करेगा, परंतु देह Vyabhichar के लिए नहीं, वरन प्रभु के लिए, और प्रभु देह के लिए है। एक कुरिन्थियों छह में पंद्रह से सत्रह में लिखा है कि क्या तुम नहीं जानते कि तुम्हारी देह मसीह के अंग हैं? सो क्या मैं मसीह के अंग लेकर उन्हें वेश्या का अंग बनाऊं? कदापि नहीं। क्या तुम नहीं जानते कि जो कोई वेश्या से संगति करता है वह उसके साथ एक तन हो जाता है? क्योंकि वह कहता है कि वे दोनों एक तन होंगे। और जो प्रभु की संगति में रहता है वह उसके साथ एक आत्मा हो जाता है। एक कुरिन्थियों छह अठारह में लिखा है कि Vyabhichar से बचे रहो, जितने और पाप मनुष्य करता है वे देह के बाहर हैं, परंतु Vyabhichar करने वाला अपनी ही देह के विरुद्ध पाप करता है।
दो कुरिन्थियों पाँच में आठ और दस में लिखा है कि इसलिए हम ढाढ़स बांधे रहते हैं और देह से अलग होकर प्रभु के साथ रहना और भी उत्तम समझते हैं, क्योंकि अवश्य है कि हम सब का हाल मसीह के न्याय आसन के सामने खुल जाए कि हर एक व्यक्ति अपने अपने भले बुरे कामों का बदला जो उसने देह के द्वारा किए हों पाए। गलातियों पाँच में उन्नीस और इक्कीस में लिखा है कि Vyabhichar करने वाले परमेश्वर के राज्य के वारिस न होंगे। इफिसियों पाँच में तीन और चार में लिखा है कि Vyabhichar और किसी प्रकार अशुद्ध काम या लोभ की चर्चा तक न हो, और न निर्लजता, न मूर्ता की बातचीत की, न ठट्ठे की, क्योंकि ये बातें सोहती नहीं, वरन धन्यवाद ही सुना जाएं। कुलुस्सियों तीन में पाँच और छह में लिखा है कि इसलिए अपने उन अंगों को मार डालो जो पृथ्वी पर हैं, अर्थात Vyabhichar, अशुद्धता, दुष्कामना, बुरी लालसा और लोभ को जो मूर्ति पूजा के बराबर है। इन्हीं के कारण परमेश्वर का प्रकोप आज्ञा न मानने वालों पर पड़ता है। एक थिस्सलुनीकियों चार तीन में लिखा है कि क्योंकि परमेश्वर की इच्छा यह है कि तुम पवित्र बनो, अर्थात Vyabhichar से बचे रहो। इब्रानियों तेरह चार में लिखा है कि विवाह सब में आदर की बात समझी जाए और बिछौना निष्कलंक रहे, क्योंकि परमेश्वर व्यभिचारियों और परस्त्रीगामियों का न्याय करेगा। याकूब चार चार में लिखा है कि हे व्यभिचारिणियों, क्या तुम नहीं जानती कि संसार से मित्रता करनी परमेश्वर से बैर करना है? सो जो कोई संसार का मित्र होना चाहता है वह अपने आप को परमेश्वर का बैरी बनाता है। प्रकाशित वाक्य इक्कीस आठ में लिखा है कि पर डरपोकों और अविश्वासियों और घिनौनों और हत्यारों और व्यभिचारियों और टोन्हों और मूर्तिपूजकों और सब झूठों का भाग उस झील में मिलेगा जो आग और गंधक से जलती रहती है। यह दूसरी मृत्यु है। इफिसियों चार बाईस में लिखा है कि कि तुम अगले चाल-चलन के पुराने मनुष्यत्व को जो भरमाने वाली अभिलाषाओं के अनुसार भ्रष्ट होता जाता है उतार डालो। दो तीमुथियुस दो बाईस में लिखा है कि जवानी की अभिलाषाओं से भाग और जो शुद्ध मन से प्रभु का नाम लेते हैं उनके साथ धर्म और विश्वास और प्रेम और मेलमिलाप का पीछा कर। तीतुस दो बारह में लिखा है कि और हमें चिताता है कि हम अभक्ति और सांसारिक अभिलाषाओं से मन फेर कर इस युग में संयम और धर्म और भक्ति से जीवन बिताएं। याकूब एक में चौदह और पंद्रह में लिखा है कि परंतु प्रत्येक व्यक्ति अपनी ही अभिलाषा में खिंचकर और फंसकर परीक्षा में पड़ता है। फिर अभिलाषा गर्भवती होकर पाप को जनती है और पाप जब बढ़ जाता है तो मृत्यु को उत्पन्न करता है।
दो पतरस दो अठारह में लिखा है कि वे व्यर्थ घमंड की बातें कर करके लुचपन के कामों के द्वारा उन लोगों को शारीरिक अभिलाषाओं में फंसा लेते हैं। एक यूहन्ना दो सोलह में लिखा है कि क्योंकि जो कुछ संसार में है, अर्थात शरीर की अभिलाषा और आंखों की अभिलाषा और जीविका का घमंड, वह पिता की ओर से नहीं, परंतु संसार ही की ओर से है। एक यूहन्ना दो सत्रह में लिखा है कि और संसार और उसकी अभिलाषाएं दोनों मिटते जाते हैं, पर जो परमेश्वर की इच्छा पर चलता है वह सर्वदा बना रहेगा। गलातियों छह आठ में लिखा है कि क्योंकि जो अपने शरीर के लिए बोता है वह शरीर के द्वारा विनाश की कटनी काटेगा, और जो आत्मा के लिए बोता है वह आत्मा के द्वारा अनंत जीवन की कटनी काटेगा। गलातियों पाँच चौबीस में लिखा है कि और जो मसीह यीशु के हैं उन्होंने शरीर को उसकी लालसाओं और अभिलाषाओं समेत क्रूस पर चढ़ा दिया है। गलातियों पाँच में सोलह और सत्रह में लिखा है कि पर मैं कहता हूँ, आत्मा के अनुसार चलो तो तुम शरीर की लालसा किसी रीति से पूरी न करोगे, क्योंकि शरीर आत्मा के विरोध में और आत्मा शरीर के विरोध में लालसा करती है, और ये एक दूसरे के विरोधी हैं, इसलिए कि जो तुम करना चाहते हो वह न करने पाओ। रोमियो आठ तेरह में लिखा है कि क्योंकि यदि तुम शरीर के अनुसार दिन काटोगे तो मरोगे, यदि आत्मा से देह की क्रियाओं को मारोगे तो जीवित रहोगे। रोमियो आठ सात में लिखा है कि क्योंकि शरीर पर मन लगाना तो परमेश्वर से बैर रखना है, क्योंकि न तो परमेश्वर की व्यवस्था के अधीन है और न हो सकता है। रोमियो आठ छह में लिखा है कि शरीर पर मन लगाना तो मृत्यु है, परंतु आत्मा पर मन लगाना जीवन और शांति है। रोमियो आठ एक में लिखा है कि सो अब जो मसीह यीशु में हैं उन पर दंड की आज्ञा नहीं, क्योंकि वे शरीर के अनुसार नहीं वरन आत्मा के अनुसार चलते हैं। यूहन्ना छह तिरसठ में लिखा है कि आत्मा तो जीवनदायक है, शरीर से कुछ लाभ नहीं। जो बातें मैंने तुमसे कही हैं वे आत्मा है और जीवन भी हैं। कुलुस्सियों तीन पाँच में लिखा है कि इसलिए अपने उन अंगों को मार डालो जो पृथ्वी पर हैं, अर्थात Vyabhichar, अशुद्धता, दुष्कामना, बुरी लालसा और लोभ को, जो मूर्ति पूजा के बराबर है। एक कुरिन्थियों तीन सत्रह में लिखा है कि यदि कोई परमेश्वर के मंदिर को नाश करेगा तो परमेश्वर उसे नाश करेगा।
क्योंकि परमेश्वर का मंदिर पवित्र है और वह तुम हो। एक कुरिन्थियों छह में उन्नीस और बीस में लिखा है कि क्या तुम नहीं जानते कि तुम्हारी देह पवित्र आत्मा का मंदिर है जो तुम में बसा हुआ है और तुम्हें परमेश्वर की ओर से मिला है और तुम अपने नहीं हो, क्योंकि दाम देकर मोल लिए गए हो, इसलिए अपनी देह के द्वारा परमेश्वर की महिमा करो। एक थिस्सलुनीकियों पाँच तेईस में लिखा है कि शांति का परमेश्वर आप ही तुम्हें पूरी रीति से पवित्र करे और तुम्हारी आत्मा और प्राण और देह हमारे प्रभु यीशु मसीह के आने तक पूरे पूरे और निर्दोष सुरक्षित रहें।